हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको अपने चैनल EDU360% में। चलिए आज हम Transformer का नेक्स्ट लेक्चर लेके आए हैं, जिसमें हम कवर करेंगे some more type of transformer, transformer के कुछ और प्रकार, जिसमें हम पढ़ेंगे Auto Transformer क्या होता है, वेल्डिंग Transformer क्या होता है, करंट Transformer क्या होता है, पोटेंशियल Transformer क्या होता है, रेक्टिफायर Transformer क्या होता है और फर्नेस Transformer क्या होता है। तो चलिए हम एक एक करके इन सभी Transformer को डिटेल में पढ़ते हैं। तो पहले पढ़ेंगे हम क्या कि Auto Transformer क्या होता है। देखिए दोस्तों, अब Auto Transformer क्या होता है, तो Auto Transformer के कई नाम है। पहला Auto Transformer, फिर इंटरकनेक्टेड या वैरिक Transformer. तो Auto Transformer भी कहते हैं, इंटरकनेक्टेड Transformer भी कहते हैं या वैरिक Transformer भी कहते हैं। और देखिए ये इसका ड्राइंग, अ, डायग्राम है, जिसमें क्या हम दिखाए हैं, एक ही वाइंडिंग दिखाए हैं। तो चूंकि ये एक ही वाइंडिंग है तो मैग्नेटिकली और इलेक्ट्रिकली दोनों ही तरीके से कवर हो, होती होगी और एक ही, अ, इसका फ्लक्स का फ्लो मैग्नेटिकली और इलेक्ट्रिकली दोनों तरह से होता होगा। और इसी वाइंडिंग को हम प्राइमरी और सेकेंडरी भी बनाते होंगे। तो देखिए कैसे, एक ऐसा Transformer जिसमें सिर्फ एक ही वाइंडिंग होता है, एक ही वाइंडिंग होता है, Auto Transformer कहलाता है। Auto Transformer क्या होता है, एक ऐसा Transformer जिसमें एक ही वाइंडिंग होता है वही Auto Transformer कहलाता है। Auto Transformer में प्रयुक्त सिंगल वाइंडिंग ही, Auto Transformer में जो सिंगल वाइंडिंग होता है मतलब एक ही वाइंडिंग होता है, वही प्राइमरी तथा सेकेंडरी दोनों का कार्य करती है। वही किसकी कार्य करती है, प्राइमरी की भी और सेकेंडरी की भी। Auto Transformer में सेकेंडरी वाइंडिंग प्राप्त करने के लिए टैपिंग की व्यवस्था की, की होती है, टैपिंग की व्यवस्था होती है। Auto Transformer में देखिए प्राइमरी और सेकेंडरी प्राप्त करने के लिए किसकी व्यवस्था होती है, टैपिंग की व्यवस्था होती है। अब देखिए टैपिंग क्या होता है, यहाँ पे बहुत सारे लगे हुए हैं और हमें प्राइमरी और सेकेंडरी बनाना है, तो हम यहाँ पे टैप कर दिए, यहाँ पे ज्वाइन कर दिए, तो इसके ऊपर वाला प्राइमरी और इसके नीचे वाला सेकेंडरी हो जाता है। या यहाँ पे टैप कर दिए तो इसके ऊपर वाला प्राइमरी और इसके नीचे वाला सेकेंडरी हो जाता है। तो इससे हम क्या करते हैं कि प्राइमरी और सेकेंडरी का नंबर ऑफ टर्न को घटा बढ़ा सकते हैं वोल्टेज के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। तो देखिए टू वाइंडिंग Transformer की तुलना में, अब देखिए टू वाइंडिंग Transformer की तुलना में Auto Transformer में लगने वाला, लगने वाली वाइंडिंग की मात्रा कम होती है। देखिए टू वाइंडिंग Transformer क्या होता है, पहले हम प्राइमरी की वाइंडिंग करते हैं एक लिम्ब पे, फिर सेकेंडरी पे वाइंडिंग करते हैं दूसरे लिम्ब पे, या हम एक ही लिम्ब पे प्राइमरी के लिए अलग वाइंडिंग करते हैं और सेकेंडरी के लिए अलग करते हैं। इससे क्या होता है, हमारा कॉपर बहुत ज़्यादा लग जाता है। लेकिन इसमें क्या होता है कि एक ही वाइंडिंग चूंकि होता है जिसमें हम टैपिंग के द्वारा प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों प्राप्त कर लेते हैं, इसमें कॉपर की मात्रा बहुत कम लगती है, उसी को क्या कहते हैं कि हमारा कॉपर सेविंग हो जाता है। तो लगने वाली वाइंडिंग की मात्रा कम होती है, जिससे कॉपर सेविंग कम हो जाता है, जिससे कॉपर सेविंग कम हो जाता है।
<clears throat> कॉपर सेव हो जाता है, यानी कॉपर का यूज अब कम हो जाता है और कॉपर हम सेव कर लेते हैं। तो टू वाइंडिंग Transformer की तुलना में, टू वाइंडिंग Transformer की तुलना में Auto Transformer में कॉपर की मात्रा कम लगने से कॉस्ट कम हो जाती है। और हम जानते हैं कॉपर महंगा है, तो कॉपर कम लगने से क्या होती है, इस Transformer की कॉस्ट भी क्या हो जाती है, कम हो जाती है, और साथ ही साथ वेट भी कम हो जाती है। कॉपर कम लगने से क्या होता है कि साथ ही साथ पहले क्या होता है, उसकी कॉस्ट कम हो जाती है और वेट कम हो जाती है टू वाइंडिंग Transformer की तुलना में। टू वाइंडिंग Transformer की तुलना में Auto Transformer में वाइंडिंग की मात्रा कम हो जाने से होने वाली कॉपर लॉस का वैल्यू बहुत कम हो जाता है। यही कारण है कि Auto Transformer की इफिशियंसी लगभग 99% होता है। देखिए टू वाइंडिंग Transformer में बहुत ज़्यादा कॉपर लगता है, जिसके कारण उसमें कॉपर लॉस भी बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन सिंगल वाइंडिंग Transformer में कॉपर बहुत कम लगता है, जिसके कारण कॉपर लॉस भी बहुत कम होता है, जिसके कारण Auto Transformer की इफिशियंसी कितनी हो जाती है, लगभग 99.99% हो जाती है। देखिए आगे, आगे पॉइंट है, टू वाइंडिंग Transformer में पावर का ट्रांसफार्म, ट्रांसफर किसके वजह से होता है, केवल मैग्नेटिकली होता है। टू वाइंडिंग Transformer में हम बताए थे ना, टू वाइंडिंग Transformer में क्या होता है कि जो फ्लक्स होता है वो मैग्नेटिकली फ्लो होता है, इलेक्ट्रिकली फ्लो नहीं होता है, क्योंकि बीच का रेजिस्टेंस इनफाइनाइट होता है। पिछले लेक्चर में बता चुके हैं। टू वाइंडिंग Transformer में पावर का Transformer ट्रांसफर केवल मैग्नेटिकली होता है, जबकि Auto Transformer में पावर का Transformer इलेक्ट्रिकली तथा मैग्नेटिकली दोनों रूप से होता है। लेकिन क्या होता है कि पावर जिसमें Auto Transformer में पावर का Transformer ट्रांसफर किससे होता है, इलेक्ट्रिकली और मैग्नेटिकली दोनों तरीका से होता है। अब देखिए Auto Transformer का प्रयोग हमें वहां पर किया जाता है, Auto Transformer का प्रयोग हमेशा कहाँ पे किया जाता है, जहां पर ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो के या ए, जहां पे ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो के या ए के कम से कम मान की आवश्यकता हो। देखिए Auto Transformer का यूज हम लोग कहाँ पे करते हैं, जहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो के या ए का वैल्यू कम से कम जरूरत पड़े वहीं पे। Transformation ratio for auto transformation transformer, transformation ratio for auto transformer. देखिए के क्या होता है, के होता है V two by V one होता है, हम जानते हैं। तो we to क्या होता है, low voltage by high voltage, low voltage by high voltage, यही होता है ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो किसकी, Auto Transformer की। नोट, नोट में देखिए कुछ पॉइंट्स है इंपॉर्टेंट। किसी भी Transformer की लो वोल्टेज साइड में हाई वोल्टेज साइड से भाग, भाग देने पे, किसी भी Transformer को लो वोल्टेज साइड, साइड में अगर हम हाई वोल्टेज साइड से भाग देते हैं तो यदि के का वैल्यू 0.5 से कम आ रहा हो, यदि के का वैल्यू किससे कम आ रहा है 0.5 से, तो सारे के सारे Transformer डिस्ट्रीब्यूशन Transformer कहे जाएंगे। वो सारे के सारे Transformer कैसे कहे जाएंगे, डिस्ट्रीब्यूशन Transformer कहे जाएंगे। और यदि के का मान जीरो दशमलव फाइव से अधिक आ, आए तो उन सारे के सारे Transformer को पावर Transformer कहे जाएंगे। सारे के सारे Transformer को क्या कहे जाएंगे? पावर Transformer कहे जाएंगे, जब के का वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव से अधिक आए तो। चलिए दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।